गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नाइन, सिकंदर का न्याय। प्रस्तुत पाठ में सम्राट सिकंदर के न्याय तथा खूंखार डाकू के विषय में बताया गया है। इसमें क्या बताया गया है? सिकंदर का न्याय और खूंखार डाकू के बारे में बताया गया है। सिकंदर महान यूनान का सम्राट था। वह अपनी प्रजा के सुख दुख का बड़ा ध्यान रखता था। उसकी प्रजा भी उसे बहुत चाहती थी। उसके राज्य में एक खूंखार डाकू ने आतंक फैला रखा था। वह राह चलते राहगीरों को लूट लिया करता था। धन न मिलने पर उन्हें मार देता। डाकू के आतंक से प्रजा त्राहि त्राहि कर उठती थी। सिकंदर ने, सिकंदर के सैनिकों ने वह चेष्टा करते करके उस खूंखार डाकू को बंदी बना लिया। बंदी डाकू को सम्राट सिकंदर के समक्ष लिया गया। उस उसे देखने के लिए यूनान के लोगों राजदरबार और उसके आसपास इकट्ठे हुए। वह खूंखार डाकू जंजीर से जकड़ा हुआ सम्राट सिकंदर के सामने सिर झुकाए खड़ा था। सैनिकों के साथ हुआ झपड़ में वह घायल हो गया था। उसके घाव घाव से खून बह रहा था, पर उसके चेहरे पर भय ना ना, भय का नामो निशान न था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे अपने प्राणों से कोई मोह नहीं मोह नहीं है, हो। सिर पर मौत मंडराने पर भी वह शांत दिखाई दे रहा था। उसके स्थान पर यदि कोई और होता तो भय के मारे उसके हाथ पांव फूल फूल गए होते। सम्राट ने उसके ऊपर से नीचे तक घूरा, फिर तीव्र स्वर में कहा, तुम क्षमा के लायक नहीं हो, नहीं है। तुम्हें क्षमा के लायक नहीं हो। तुम घोर पापी और दुराचारी हो, है। तुम, तुमने मेरी प्रजा को लूटा है, उस, उसे असहनीय कष्ट दिया है और असंख्य लोगों को लोगों को खून बहा है। तुझे मैं तो तेरे पापों की सज़ा अवश्य दी जाएगी। अब तू बता, अपनी सफाई में क्या कहना चाहता है? तो क्या हुआ बच्चों, सिकंदर जो था महान यूनान का सम्राट था। वह अपनी प्रजा से बहुत प्यार करता था। उसकी प्रजा भी जो थी उससे बहुत प्यार करती थी। तो क्या हुआ उस समय एक खूंखार डाकू था कि वो चारों ओर आतंक फैला फैला हुआ हुआ। वो जो राह चलते लोगों से भी धन की उपेक्षा करता, धन उनसे लूटा, लूट लेता। अगर उनके पास कुछ नहीं होता तो वो क्या करता, उनको मार डालता। उससे उसकी प्रजा जो थी बहुत क्रोधी, डर चुकी थी और त्राही त्राही मचाने लगी। तब सिकंदर ने क्या किया, सैनिकों को भेजकर उस खूंखार डाकू को पकड़वाने की कोशिश की। तो पकड़ जब पकड़ में आए तो पकड़ लिया जब उस डाकू को तो वो क्या किए सिकंदर के सामने ले गए और उसको देखने यूनान के जो प्रजा थी वो भी आसपास के लोग इकट्ठा हो गए। वह खूंखार डाकू जंजीरों में जकड़ा हुआ सिकंदर के सामने आया। सैनिकों के साथ जो हाथापाई हुई थी उससे उसके उसके चारों तरफ़ से खून निकल रहा था। फिर भी वो डरा हुआ नहीं था। क्या उसके चेहरे पर डर का नामो निशान भी नहीं था। वो जैस ऐसा लग रहा था कि उसे अपने प्राण का कोई मोह ही नहीं है। उसके प्राण अगर चले भी जाए तो उसको कुछ नहीं लगेगा। वह शांत खड़ा हुआ था वहाँ पर। उसके स्थान पर यदि कोई होता तो डर के मारे उसके हाथ पाँव फूल गए होते। तो सिकंदर ने उस, उसे ऊपर से नीचे तक घूरा और बोला कि ज़ोर से बोला कि तू क्षमा के लायक नहीं है। तू क्या, तू घोर पापी है, दुराचारी है। तूने मेरी प्रजा को बहुत लूटा है और तू, तूने असहनीय उनको कष्ट भी दिया है। तो क्या तेरे को सज़ा अवश्य मिलेगी, तेरे पापों की सज़ा अवश्य मिलेगी। तूने बहुत सारे लोगों को मारा है, खून बहाया है, तुझे तेरी सज़ा अवश्य मिलेगी। अब तू बता कि तेरे सफ़ाई में क्या कहना है, तुझे सफ़ाई में क्या कहना है तू बता बोलकर सिकंदर ने डाकू से कहा।